हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे AVL Tree की, जानेंगे AVL Tree क्या होता है और इसको कैसे बैलेंस किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, AVL Tree आपका एक सेल्फ बैलेंसिंग बाइनरी ट्री है, ठीक है। ये तीन साइंटिस्टों के द्वारा क्रिएट किया गया था, ठीक है। रशियन साइंटिस्ट थे, इनके नेम आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है, स्क्रीन पे। अब देखिए, सेल्फ बैलेंसिंग ट्री की जरूरत क्यों पड़ती है, पहले ये समझेंगे और फिर हम ये समझेंगे कि AVL Tree है क्या। मान लीजिए मैं एक Binary Search Trees लेता हूँ, ठीक है। बाइनरी ट्री के बारे में मैंने आपको बताया था, बाइनरी ट्री क्या होता है, जिसके लेफ्ट में उससे छोटी नोड आती है और राइट में उससे बड़ी नोड आती है, ठीक है। मैंने आपको बताया था, जैसे यहाँ पर अगर ट्वेंटी है, यहाँ पर अगर ट्वेंटी है तो इसके जो लेफ्ट में होगा वो क्या आएगा, इससे छोटा आएगा जो कि होगा टेन, और यहाँ इसके राइट में क्या आएगा, उससे बड़ा आएगा, जैसे ट्वेंटी वन, ठीक है। और यही इसके सब ट्री में भी लागू होगा, जैसे यहाँ पर टेन के लेफ्ट में क्या आएगा, इससे छोटी वैल्यू आएगी, ठीक है, चाहे एट आ जाए नाइन आ जाए, ठीक है। और राइट साइड क्या होगी, हमेशा बड़ी वैल्यू आएगी, जैसे कि आपका इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, ठीक है, ट्वेल्व। लेकिन जो ये जो वैल्यू आएगी वो क्या होगी, आपके रूट से छोटी होगी, मतलब ट्वेंटी से छोटी होगी, इसके ग्रैंड पेरेंट से छोटी होगी। उसी तरह से ट्वेंटी वन पे भी होगा, यहाँ पर इससे इसके लेफ्ट में क्या होगी, इससे छोटी वैल्यू आएगी, जो कि हमारे केस में पॉसिबल नहीं है, ठीक है, क्योंकि ट्वेंटी वन से वैल्यू छोटी कौन सी होगी, ट्वेंटी होगी, तो हम लोग इसके राइट में वैल्यू को रख लेंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर थर्टी वन जो कि इससे ट्वेंटी वन से बड़ी है, ठीक है, जो थर्टी वन से छोटी होगी और ट्वेंटी वन से बड़ी होगी वो इसके लेफ्ट में आएगी यहाँ पर। जैसे मैं एग्जांपल ले रहा हूँ ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये आपका बैलेंस ट्री का एग्जाम्पल था। लेकिन देखिए, बैलेंस ट्री भी कभी कभी किसकी तरह फॉर्म परफॉर्म करता है, Linked List की तरह परफॉर्म करता है। हमने बाइनरी ट्री को इसलिए क्रिएट किया था ताकि हम सर्च करें तो ईजिली हम सर्च कर पाएँ। जैसे मान लीजिए मुझे थर्टी वन सर्च करना है, ठीक है, और यहाँ पर Linked List में ही दिया हुआ है, ठीक है, Linked List में डाटा दिया हुआ है। अगर इस तरह से eight ten twelve twenty twenty one thirteen twenty twenty five इस तरीके से अगर मुझे थर्टी वन सर्च करना है तो मुझे यहाँ पर सीरीज बाय सीरीज जाना पड़ेगा, जैसे एट से टेन, फिर ट्वेल्व, फिर ट्वेंटी, फिर ट्वेंटी वन, फिर थर्टी, ठीक है, मुझे इतने नोड को ट्राइवर्स करना पड़ेगा। लेकिन अगर मैंने बाइनरी ट्री में कन्वर्ट कर दिया तो अगर आप जानते हैं कि अगर मैंने इसको बाइनरी ट्री में कन्वर्ट कर दिया है तो यहाँ पर क्या होगा, ट्वेंटी के बाद डायरेक्ट मुझे यहाँ पर ट्वेंटी वन पे मैं जा सकता हूँ राइट पे, और फिर थर्टी वन पे, तो मुझे तीन ही नोड को ट्राइवर्स करना है और यहाँ पर मैं थर्टी वन पे पहुँच जाऊँगा, ठीक है। ये फायदा आपको बाइनरी ट्री से मिलता है। लेकिन कभी कभी आपका ऐसा होता है कि बाइनरी ट्री भी Linked List की तरह परफॉर्म करता है। देखिए मान लीजिए वो कैसे होगा, देखिए मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक नंबर दिया one two three four five six, मैं आपसे कह रहा हूँ इससे ट्री बनाइए, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले वन, इसके राइट में आएगा टू, इसके राइट में आएगा थ्री और इसके राइट में आएगा फोर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इंक्रीजिंग ऑर्डर में चलेगा तो राइट में जाता रहेगा। तो यहाँ पर देखिए अब मुझे फोर में जाने के लिए यहाँ पर एक वन बाय वन स्टेप करके जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है जब हमारा जो इनपुट है वो एक पर्टिकुलर ऑर्डर में होता है, ठीक है। ये आपका क्या होता है, ये सब ट्री में भी लग सकता है। मान लीजिए कोई ऊपर इसके बड़ा ट्री है, ठीक है, और फिर आपका जो डाटा आ रहा है वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में आ रहा है। जैसे मान लीजिए थर्टी वन के बाद थर्टी टू आया, फिर थर्टी थ्री आया, ठीक है, और थर्टी फोर आया। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मुझे फिर थर्टी फोर को एक्सेस करने के लिए इतना लंबा चलना पड़ जाएगा।
ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट ना हो उस, उसके लिए यहाँ पर एक सोल्यूशन हमें प्रोवाइड किया जाता है, वो होता है सेल्फ बैलेंसिंग बाइनरी ट्री। मतलब एक ट्री अगर उसमें डाटा डाल रहे हैं, ठीक है, अगर वो बैलेंस से हट जाता है, डिसबैलेंस हो जाता है, ठीक है, तो हम उसको बैलेंस कर देंगे, मतलब उसको फिर से हम इस फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। जैसे इस फॉर्म में अगर एक स्क्यूड हो जाता है, एक तरफ राइट स्क्यूड है हमारा ये, तो उसको हम बैलेंस कर देंगे, ठीक है। अब वो करेंगे क्या, इसके रूल्स क्या होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जरूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही तरह का हमारे पास सेल्फ बैलेंसिंग ट्री होता है, AVL Tree. देखिए AVL Tree भी हमारा सेल्फ बैलेंसिंग ट्री है जो कि डाटा को देख के अपने हिसाब से बैलेंस कर लेता है। हमारे पास और भी ऐसे सेल्फ बैलेंसिंग ट्री होते हैं जिनके बारे में हम आगे फ्यूचर में बात करेंगे। अभी आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो है AVL Tree है, जो आपके कोर्स में भी आपको पढ़ाया गया है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं AVL Tree में पहले तो ये कैसे फाइंड आउट करते हैं कि हमारा बैलेंस नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल को यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये सब ये सब तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ मैं, इसकी जरूरत नहीं, इस नोट्स में बना लीजिएगा इसको। अब देखिए मान लीजिए मेरे पास एक ट्री है इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पर एक वैल्यू है कोई सी वैल्यू, और यहाँ पर इसके मैंने क्या करा, एक लेफ्ट सब ट्री ले लिया, ठीक है, और यहाँ पर मैंने क्या करा, एक राइट सब ट्री ले लिया, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर कैसे पता करना होगा कि ये बैलेंस है या नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए इसकी बैलेंसिंग निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक फॉर्मूला होता है मेरे पास, जो आपका राइट सब ट्री है उसकी जो हाइट होगी माइनस कर देंगे राइट सब ट्री की हाइट से। यहाँ पर एग्जांपल से देखिए, अगर ऐसे समझ में नहीं आया तो देखिए यहाँ पर मैंने एक नोड ली, मान लीजिए ट्वेंटी वन है, मतलब मुझे इसकी बैलेंसिंग निकालनी है, इसकी बैलेंस है नहीं, इसकी बैलेंसिंग कितनी है, जीरो, ना इसके लेफ्ट में ना इसके राइट में, तो इसकी बैलेंसिंग जीरो है। इसके लेफ्ट में है लेकिन राइट में एक भी चाइल्ड नहीं है, तो लेफ्ट माइनस राइट, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका वन आ जाएगा, वन माइनस जीरो वन आ गया। फिर यहाँ पर देखिए ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन का कितना है, वन और टू, टू है इसकी हाइट, और इसके लास्ट यहाँ पर कितना है, वन है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी हाइट कितनी है, टू है, और यहाँ पर वन है, तो टू माइनस वन आपका आ गया वन, इसकी हाइट भी वन है। तो अभी तक ये बैलेंस है। कब तक बैलेंस रहेगा, अगर जीरो वन या फिर माइनस वन, इन तीनों की वैल्यू आती है, अगर जीरो वन और माइनस वन वैल्यू आती है तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर ये इक्वल टू है, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि ये आपका बैलेंस है। अभी ये हमारा ट्री बैलेंस है। डिसबैलेंस कब होगा, देखिए अब मैं इसकी भी बैलेंसिंग निकाल लेता हूँ। थर्टी वन की बैलेंसिंग क्या है, यहाँ पर लेफ्ट में कोई नहीं है, राइट में कोई नहीं है, तो इसकी जीरो है। मान लीजिए अब मैंने क्या करा, इसके लेफ्ट में एक और वैल्यू ऐड कर दी एट, इस तरह से वैल्यू। तो यहाँ पर देखिए, अब देखिए यहाँ पर इसकी बैलेंसिंग थोड़ी सी हिल जाएगी। अब इसकी बैलेंसिंग निकालेंगे, इसकी तो जीरो होगी बैलेंसिंग, इसकी कितनी होगी, इसकी आपकी होगी वन, क्योंकि लेफ्ट माइनस राइट वन होगी। इसकी कितनी होगी, देखिए यहाँ पर दो है इसकी हाइट और यहाँ पर लेफ्ट में कितने जीरो है, तो इसकी टू हो जाएगी, ठीक है। लेफ्ट में टू है और मैं यहाँ पर माइनस हो जाएगा जीरो से, तो यहाँ पर टू ही रहेगी। तो यहाँ पर आपका डिसबैलेंस हो गया, जहाँ से आपका बैलेंस बिगड़ जाएगा वहीं से आप इसमें एक्शन परफॉर्म करना स्टार्ट करेंगे। कौन कौन से एक्शन होंगे, कैसे एक्शन होंगे, ठीक है, किस किस तरह से इसको बैलेंस करेंगे वो हम सीखेंगे। ठीक है, हाइट निकालना मतलब बैलेंसिंग निकालना आप सीख गए। ठीक है, पहले जहाँ पर आपकी बैलेंसिंग खराब हो रही है वहीं तक निकालेंगे। अब ये नहीं कि आप इसको भी निकालें फिर आप इसको थ्री कह रहे हैं, यहाँ पर आपको ये करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, जैसे आप एक नया नोड ऐड कर रहे हैं फिर से आप बैलेंसिंग निकालेंगे। हमने इससे पहले क्या करा था, नाइन तक बैलेंसिंग निकाली, फिर एट को ऐड किया तो फिर से बैलेंसिंग निकाली, यहाँ पर टू आ गया, तो अब मेरे को यहाँ पर इसको रिजॉल्व करना पड़ेगा। अब देखिए रिजॉल्व किस तरह से होगा, यहाँ आपकी कंडीशन बनती है, चार तरह की कंडीशन बन सकती है। पहली कंडीशन क्या है आपकी, left left condition. L L condition मतलब क्या है कि मान लीजिए आपकी नोड है फिफ्टी, इसके लेफ्ट में मैंने वैल्यू दी फोर्टी, इसके लेफ्ट में मैंने एक वैल्यू दी थर्टी। ठीक है, अब देखिए अगर मैं इसकी बैलेंस निकालूंगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या निकलेगा देखिए, इसकी निकलेगी जीरो, इसकी निकलेगी वन और इसकी निकल जाएगी टू। ठीक है, ये आ गया, मतलब यहाँ पर डिसबैलेंस हो रहा है। ठीक है, टू पे डिसबैलेंस हो रहा है। तो मुझे यहाँ पर देखिए मेरे को ये चेक करना है कि नोड किस तरफ से है। मैं यहाँ से यहाँ से ऊपर की तरफ बढ़ूंगा, ठीक है, यहाँ से ऊपर की तरफ जो हम नोड मैंने ऐड किया एंड में, तो यहाँ पर देखिए ये क्या क्या है, ये फोर्टी के लेफ्ट में है और फोर्टी क्या है फिफ्टी के लेफ्ट में, तो एल एल यहाँ पर जो कंडीशन लग रही है वो क्या लग रही है, एल एल वाली लग रही है। तो इस केस में आपको क्या करना है, देखिए इसको क्या करना है, क्लॉकवाइज रोटेट करना है, क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे। ठीक है, क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे मतलब इस तरह से इसको रोटेट करेंगे। ठीक है, तो रोटेट होकर ये कहाँ जाएगा, फोर्टी तो यहीं रहेगा, ठीक है, और ये रोटेट होकर आ जाएगा आपका फिफ्टी इधर और थर्टी आपका यहाँ रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से ये आपका रोटेट हो जाएगा इस तरीके से। ये आपका एल एल कंडीशन है। अब इसके बाद आती है आर आर कंडीशन। कोई बात नहीं, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कैसे रोटेट करना है तो हम लोग यहाँ पर आने वाली वीडियोस में चार पांच वीडियो में इसी के एग्जाम्पल लेंगे एवीएल के, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट तरह के, फिर आपको मैं एक एक करके समझाऊंगा। ठीक है, अभी आप यहाँ पर लॉजिक समझिए, बिल्कुल सही से उतारिए इसको, वरना आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। एक होती है आपकी आर आर कंडीशन। अब देखिए आर आर कंडीशन उसी तरह से होती है जैसे लेफ्ट एल एल कंडीशन होती है। यहाँ पर क्या होता है, राइट राइट में आपके वैल्यू आती है। मान लीजिए ये आपकी वैल्यू है फोर्टी, ठीक है, ये वैल्यू आपने फिफ्टी डाली यहाँ पर, तो अभी यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर इसकी बैलेंसिंग चेक करूँ तो ये कितनी है, जीरो है, ये कितनी है, वन है, तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, एक और नोड ऐड हुई, हमारी नोड ऐड हुई सिक्सटी, तो अब मैं फिर से बैलेंसिंग चेक करूंगा अपनी, तो ये बैलेंसिंग हट जाएगी हमारी पुरानी वाली। यहाँ पर इसकी बैलेंसिंग कितनी है, जीरो, यहाँ पर इसकी कितनी है, वन, माइनस का वन, क्योंकि लेफ्ट में कोई भी चाइल्ड नहीं है तो zero minus one, zero minus one, minus का वन आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए इसकी कितनी है, राइट में, लेफ्ट में जीरो वैल्यू है और राइट में कितने चाइल्ड हैं, दो चाइल्ड है, तो टू मतलब हाइट टू है, तो यहाँ पर जीरो माइनस टू कितना आ जाएगा, यहाँ पर माइनस का टू आ जाएगा। ठीक है, तो आपको कौन कौन सी वैल्यू अलाउड थी, जीरो वन जीरो वन और माइनस वन, ये तीन वैल्यू अलाउड होती हैं। ठीक है, मतलब अगर ये तीन वैल्यू आ रही है तो बैलेंस है, वरना नहीं है। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको मूव करेंगे। ठीक है, तो इसमें देखिए इसको अप्लाई कैसे करेंगे, इसको कैसे, इसमें हम जो रोटेशन करेंगे, जो रोटेशन होगा वह एंटी क्लॉकवाइज होगा।
ठीक है। अब एंटी क्लॉकवाइज होगा तो यहाँ से आपका ये मूव हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा ऊपर, फोर्टी आ जाएगा नीचे और यहाँ पर सिक्सटी आ जाएगा इसके राइट में। इस तरह से ये रोटेट हो जाएगा, ठीक हो गया। किस तरह से रोटेट करना है, इस तरह से रोटेट करना है। यहाँ पर इस तरह से इसको रोटेट करेंगे तो ये नीचे को आ जाएगा, फोर्टी आपका यहाँ पर आ जाएगा इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए एक और आपकी कंडीशन बनती है थर्ड कंडीशन, जिसमें क्या होता है आपका लेफ्ट राइट या राइट लेफ्ट कंडीशन होती है। सबसे पहले मैंने एक वैल्यू ऐड करी फिफ्टी, उसके लेफ्ट में उसकी वैल्यू आई फोर्टी और एक और वैल्यू ऐड मैंने करी यहाँ पर फोर्टी फाइव। तो यहाँ पर देखिए अब मैं बैलेंसिंग चेक करूँ तो इसकी बैलेंसिंग होगी जीरो, ठीक है। इसमें किस में कितनी होगी, इस केस में होगी माइनस का वन, क्योंकि left minus right minus one, और यहाँ पर कितनी लेफ्ट में कितनी है, दो वैल्यू है और राइट में कितनी है, जीरो वैल्यू। तो यहाँ पर कितनी आ जाएगी, टू वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पर से हमारा प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। तो अब हम क्या करेंगे, और ये आपके एल आर नहीं है आर एल है, ये मैंने थोड़ा एग्जाम्पल गलत ले लिया, आर एल है, R L condition. R L क्यों, पहले ये इसके केस में राइट में है और ये फोर्टी किसके है, फिफ्टी के लेफ्ट में, तो आर एल कंडीशन हो गई आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। इसमें जो रोटेशन आपके लगते हैं वो दो रोटेशन लगेंगे। रोटेशन कितने लगेंगे, नंबर ऑफ रोटेशन टू लगेंगे, ठीक है। पहला जो रोटेशन होगा, फर्स्ट रोटेशन, वो होगा आपका anti clockwise. Anti clockwise लगेगा, मतलब यहाँ से ऐसे घूमेगा ये, ठीक है, इसको ऐसे घुमा देंगे तो यहाँ पर ये चेंज क्या हो जाएगा, फिफ्टी आपका ऐसे रहेगा। अब ये घूमेगा तो ये ऊपर आ जाएगा फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव आपका कहाँ गया, यहाँ पर आ गया, ठीक है, और फोर्टी कहाँ चले जाएगा, इसके लेफ्ट में। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, अब जो हम रोटेशन करेंगे, जो रोटेशन सेकंड होगा हमारा, वो क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा। इसको हम ऐसे घुमाएंगे इसके बाद। तो यहाँ पर इस केस में क्या हो जाएगा, जैसे हम इसको ऐसे घुमाएंगे तो जैसे कि अब ये क्या बन गया, ये आपका एल एल बन गया। अब एल एल में किस तरह से कर रहे थे, क्लॉकवाइज घुमा रहे थे। यहाँ पर देखिए एल एल में किस तरह से क्लॉकवाइज घुमा रहे थे, तो फोर्टी आ जा रहा था ऊपर, फिफ्टी आ रहा था राइट में। वही चीज़ यहाँ पर होगी, फोर्टी फाइव आ जाएगा ऊपर और फिफ्टी आ जाएगा राइट में। तो यही चीज़ यहाँ पर परफॉर्म होगी। तो यहाँ पर इसको मैं यहाँ पर कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपका फोर्टी फाइव आ गया यहाँ पर और फिफ्टी आ गया यहाँ पर और फोर्टी आ गया आपका यहाँ पर, ठीक है। जैसे हम एल एल को रोटेट कर रहे थे वैसे इसको भी करेंगे, ठीक हो गया। अब देखिए एक और कंडीशन आपकी आती है जिसे हम कहते हैं एल आर कंडीशन। अब देखिए एल आर कंडीशन में भी वही सेम चीज़ होगी। सबसे पहले एक नोड लिया मैंने, इसको नेम दिया मैंने फिफ्टी, यहाँ पर फिफ्टी आया, फिर इसके बाद यहाँ पर आ जाएगा सेवेंटी आ गया और यहाँ पर जो वैल्यू आ गई वो सिक्सटी आ गई, ठीक हो गया। अब देखिए इसमें क्या रोटेशन लग रहा है, सबसे पहले ये लेफ्ट में है और ये राइट में है, और इसके बैलेंसिंग कितनी है जीरो, इसकी कितनी है वन, क्योंकि लेफ्ट माइनस राइट होगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए लेफ्ट में है कोई भी वैल्यू नहीं है, कोई भी हाइट नहीं है, और यहाँ पर राइट में क्या है दो वैल्यू है, तो यहाँ पर जीरो माइनस टू यहाँ पर आ जाएगा, इसकी टू आ जाएगा। मतलब यहाँ पर डिसबैलेंस हो रहा है तो हम इसको सुधारेंगे। सुधारने के लिए यहाँ पर कितने रोटेशन लगेंगे, टू रोटेशन लगेंगे। अब फर्स्ट रोटेशन कैसा लगेगा, फर्स्ट रोटेशन लगेगा आपका क्लॉकवाइज। और यहाँ पर देखिए अभी आप सोच रहे हैं कि मुझे इतना सारा याद करना पड़ेगा, लेफ्ट में रोटेशन कौन सी रोटेशन, ये आपको इंट्यूशन से ही हो जाएगा। अगर चार पांच क्वेश्चन आप कर लेंगे ना, फिर आप इंट्यूशन लगा लेंगे कि अच्छा ये ऐसा होना चाहिए था, ठीक है, आसान पड़ जाता है काफ़ी। स्टार्टिंग में थोड़ा कंफ्यूजिंग लगता है, लेकिन यहाँ पर दो तीन अगर एग्जाम्पल कर लेंगे तो आपको आसान लगेगा। हमें यहाँ पर क्या करना है, क्लॉकवाइज रोटेशन करना है, मतलब यहाँ से इसको रोटेट करना है क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज रोटेट करूंगा तो क्या हो जाएगा, ये फिफ्टी, ठीक है, और सिक्सटी आपका ऊपर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये पूरा इस तरह से क्लॉकवाइज घूमेगा ऐसे करके, तो सिक्सटी ऊपर आ जाएगा, तो सिक्सटी आपका आप यहाँ का यहाँ पर आ गया, और फिर सेवेंटी आपका यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो इस तरह से बन गया। अब ये क्या बन गया, ये आर आर बन गया। अब आर आर में हम लोग किस तरह से परफॉर्म करते हैं, देखिए आर आर में पता है कि आर आर वाले में हम लोग एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करते हैं, तो यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर लेंगे, रोटेट करेंगे anti clockwise, anti clockwise rotate करेंगे तो यहाँ पर इसको रोटेट करेंगे तो फिर देखिए एंटी क्लॉकवाइज में क्या हो रहा था, सिक्सटी आ जाएगा आपको ऊपर, फिफ्टी आ जाएगा आपके लेफ्ट में, और यहाँ पर राइट में आ जाएगा आपके सेवेंटी। तो इस तरह से आप इसको क्या करेंगे, रोटेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर रोटेशन की बात है, इसको आप देख लीजिएगा, ठीक है, किस तरह से रोटेट करना है, किस तरह से रोटेट हो रहा है, इसके नोट्स बना लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, इसके दो तीन एग्जाम्पल लेके आएंगे, ठीक है, और वहाँ पर इसको मैं आपको रोटेट करना सिखाऊंगा किस तरह से ये रोटेट होगा, ठीक है, एग्जाम्पल के साथ। तो होप करूंगा आपको AVL Tree समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट आता है तो हमें कमेंट में आप बता सकते हैं, ठीक है, और हमें इंस्टाग्राम फेसबुक में भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.